बहुत पहले की बात है, एक शिल्पकार मूर्ती बनाने के लिए जंगल में पत्थर ढूणने गया, वहाँ उसको एक बहुत ही अच्छा पत्थर मिल गया, जिसको देखकर वह बहुत खुश हुआ और कहा कि यह मूर्ती बनाने के लिए बहुत ही सही है, जब वह आ रहा था त तो उसको एक और पत्थर मिला, उसने उस पत्थर को भी अपने साथ ले लिया, घर जाकर उसने पत्थर को उठा कर अपने औजारों से उस पर कारिगरी करनी शुरू कर दी, औजारों की चोट जब पत्थर पर हुई तो वह पत्थर बोलने लगा कि मुझे को छोड़ दो, इस उसने पत्थर को छोड़ दिया और दूसरे पत्थर को लेकर मूर्ती बनाने लगा वह पत्थर कुछ नहीं बोला कुछ समय में सिल्पकार ने उस पत्थर से बहुत अच्छी भगवान की मूर्ती बना दी गाओं के लोग मूर्ती बनाने के बाद उसको लेने आये उन्होंने सोचा कि हमें नारियल फोड़ने के लिए एक और पत्थर की जरूरत होगी उन्होंने वहां रखे पहले पत्थर को भी अपने साथ ले लिया मूर्ती को ले जाकर उन्होंने मंदर में सजा दिया और उसके सामने उसी पत्थर को रख दिया अब जब भी कोई व्यक्ति मंदिर में दर्सन करने आता तो मूर्ती की फूलों से पूजा करता, दूद से स्नान कराता और उस पत्थर पर नारियल फोड़ता था जब लोग उस पत्थर पर नारियल फोड़ते तो वह बहुत परिशान होता, उसको दर्द होता और वह चिलाता लेकिन कोई उसकी सुनने वाला नहीं था उस पत्थर ने मूर्ती बने पत्थर से बात की और कहा कि तुम तो बड़े मजे से हो, लोग तो तुम्हारी पूजा करते हैं, तुमको दूद से स्नान कराते हैं और लड्डूओं का प्रसाज चड़ाते हैं, लेकिन मेरी तो किसमत ही खराब है, मुझ पर लोग नारियल फ लेकिन तुमने आसान रास्ता चुना इसलिए अभी तुम दुख उठा रहे हो। उस पत्थर को मूर्ती बने पत्थर की बात समझ में आ गई थी। उसने कहा कि अब से मैं भी कोई शिकायत नहीं करूंगा। सीख हमें कभी भी कठिन परिस्तितियों से घबराना नहीं चाहिए।